आ गया भाई, आ गया wwe नया टाइटल आ गया आज मंडे नाइट RAW में। और आज इस वीडियो के लाइक के बटन पर जरूर नजर रखना क्योंकि उससे बहुत कुछ हो सकता है। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज ये मंडे नाइट RAW के एपिसोड के बारे में, जिसमें Triple H ने रॉक कर दी wwe की फाउंडेशन। सबसे पहले गाइस जो मंडे नाइट RAW की स्टार्टिंग है वो हमको देखने को मिलती है अमेरिकन नाइटमेयर Cody Rhodes के साथ में। Cody Rhodes रिंग में आते हैं और वो यहाँ पर ड्राफ्ट के बारे में बात करते हैं कैसे वो हो सकता है स्मैकडाउन ब्रांड के ऊपर चले जाए। उसके बाद वो बड़े सार्कास्टिक वे में ब्रॉक लेसनर को ट्रोल करते हैं कि भैया कैसे मोस्ट डेकोरेटेड वो सुपरस्टार्स में से है, लेकिन उसने मेरे साथ क्या किया, उसने मेरे को पीछे से अटैक किया। एंड then जो पूरा सूट बूट Cody Rhodes पहन के आया था उसको वो उतारते हैं और अपना स्कार दिखाते हैं और बताते हैं कि कैसे लास्ट टाइम जब वो शिकागो में थे हेल इन अ सेल में, उस टाइम पर उनकी जो पेक्टोरल मसल है वो पूरी डैमेज थी और अब ये है। तो अगर ब्रॉक लेसनर को थोड़ा सा भी ऐसा लग रहा है कि इससे उनको कुछ प्रॉब्लम है तो ऐसा कुछ भी नहीं है, वो ब्रॉक लेसनर को बहुत अच्छा सबक सिखा सकते हैं। Cody Rhodes यहाँ पे बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं। इसके अलावा ये बात करते हैं कि कैसे एक सबसे पेनफुल टाइम था उनका वो, जब उन्होंने उस मैच के अंदर कंपीट करते हुए wwe के फाइनेस्ट सुपरस्टार्स में से एक Seth Rollins को हराया था। एंड then guys यहाँ पे क्या होता है, जो फिन बैलर है वो आकर इंटरप्ट कर देते हैं। इसके बाद वो अपने वो स्कार के बारे में बात करते हैं, उनका भी अभी रिसेंटली स्कार है जिसकी वजह से उनको काफी अटेंशन मिली थी, वो उसकी बात करते हैं। Then वो बेसिकली एक ऑफर रखते हैं Cody Rhodes के सामने कि तुम जजमेंट डे को ज्वाइन कर लो, क्योंकि इससे पहले जो तुमने पार्टनर बंदा बनाने की कोशिश कर दी ब्रॉक लेसनर, उसने उन्होंने उसने तेरे साथ धोखाधड़ी कर दी थी, तो यहाँ पे जजमेंट डे वो बहुत अच्छी चीज हो सकती है। Cody Rhodes इतने ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं होते, लेकिन फिन बैलर और ज्यादा फोर्स करते हैं कि यार तुम कितने अनस्टॉपेबल बन सकते हो, रिया रिप्ली ऑलरेडी चैंपियन है, डोमिनिक ने तो अपने जो लेजेंडरी फादर है उनसे बड़ा काम कर दिया, डेमियन प्रीस्ट की तारीफ कर रहे हैं, अपनी भी तारीफें कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो एक्सेप्ट है ऑफर वो बिल्कुल भी नहीं होता Cody Rhodes की तरफ से। फिन बैलर इस बात पे थोड़े से गुस्से में भी नजर आते हैं और Cody Rhodes और गुस्सा भड़का के कहते हैं शायद फिन बैलर तेरे को ये लग रहा होगा कि मेडिकली क्लियर नहीं हूं क्योंकि जो मेरे साथ चीजें हुई, लेकिन मैं तेरे को बता देता हूं मैं आज जो है कुछ घंटों पहले मेडिकली क्लियर हो चुका हूं। और वो यहाँ पर चैलेंज कर देते हैं फिन बैलर को आज ही मंडे नाइट RAW में एक मैच के लिए। यानी फिन बैलर छाती चौड़ी करके तो आए थे क्योंकि फिन बैलर ने गुस्से में ये बोल दिया होता है कि अगर तुम जजमेंट डे के साथ नहीं हो तो जजमेंट डे तुम्हारे अगेंस्ट है, तो ये बोलना फिन बैलर के ऊपर ही भारी पड़ गया और आज ही मैच जो है शो के लिए ऑफिशियल हो जाता है। ओपनिंग काफी बढ़िया तरीके से की wwe ने।
अरे मैच के बारे में तो बात करनी ही भूल गया। ये मैच में एक मोमेंट था जब Cody Rhodes ने पेडिग्री मारी, तो वो बड़ा मस्त लगा देखने में, और उसके बाद अपना फिनिशर लगा के काम तमाम कर दिया इस मैच में Cody Rhodes ने। जीतना उनको था लेकिन मैच बढ़िया था ये।
इसके बाद गाइस हमको शो पर ब्लड लाइन वर्सेस LWO का मैच देखने को मिलता है। और ब्लड लाइन यूजुअली ऐसे सोलो सिकोवा और उसोस एक मैच में कंपीट नहीं करते, जो कि थोड़ा सा रेयर है, लेकिन अजीब है कि कैसे ब्लड लाइन तो है लेकिन ज्यादा ऐसे कंपीट नहीं करते। ऑब्वियसली मैच में जो विक्ट्री है वो मिल जाती है। भाई क्या समोअन स्पाइक मारा यार सोलो सिकोवा ने, बहुत बड़ा बढ़िया मूवमेंट था। एंड then Usos के फिनिशर के साथ में इस मैच में जो ब्लड लाइन है वो जीत जाती है। मैच खत्म होने के बाद एक ऐसा प्रोमो बोला जे उसो ने जिसके बारे में पूरे मंडे नाइट RAW में बात होती है। जे उसो प्रोमो में ये कहते हैं कि नेक्स्ट नेक्स्ट स्मैकडाउन के एपिसोड में जब हम चैंपियनशिप मैच में होंगे against Kevin Owens and Sami Zayn, तो वहां पर हम चैंपियनशिप दोबारा से जीतने वाले हैं। और ये विक्ट्री वो डेडिकेट ट्रिब्यूट देने की बात करते हैं ट्राइबल चीफ रोमन रेंस को। अब इससे क्या बवाल मचा, भाई बैक स्टेज जाके जो चीजें हुई हैं, जैसे सैमी ज़ेन और जे उसो की एक मीटिंग हो जाती है जो कि सैमी ज़ेन ने इंटेंशनली करी थी, और सैमी ज़ेन कहते हैं भाई तू क्या बकवास कर रहा है, तू एक तो टाइटल हारा है, एक तो रोमन रेंस तुम्हारा वैसे ही दादा बना रहता है, और अब तेरे पास मौका अगर है भी चैंपियनशिप जीतने का तो तू अपने लिए नहीं बल्कि रोमन रेंस के लिए जीतेगा। सोच अगर तू मैच नहीं जीता तो रोमन रेंस तेरे साथ क्या करेगा। अब जे उसो दिखाते तो नहीं है सैमी ज़ेन को कि उनको कोई फर्क पड़ा, लेकिन वो एक्चुअल में कंफ्यूज हो जाते हैं कि बात तो भाई बंदे ने सही कही है कि अगर रोमन रेंस के लिए हम बोल रहे हैं इसके लिए देंगे तो अगर हम नहीं जीते तो रोमन रेंस हमारे साथ क्या करेगा, वही जो उसकी हरकत है वो शुरू कर देगा। उसके बाद यहाँ पे हमको एक और चीज दिखती है जब जे उसो जिमी उसो होते हैं, सोलो सिकोआ भी होते हैं पीछे, जिमी उसो कह रहे हैं हम ऐसे करेंगे, सुपर किक मारेंगे, हम दोबारा चैंपियन बन जाएंगे। लेकिन फिर यहाँ पे जे उसो वही वाला डाउट दिखाते हैं कि अगर हम ऐसा नहीं कर पाए तो रोमन रेंस को हम क्या जवाब देंगे। जिमी उसो समझ जाते हैं कुछ तो पंगा है, और जे उसो बताते हैं कि वो सैमी ज़ेन से मिले थे, और जिमी उसो को इस बात से फिर और गुस्सा आ जाता है। अब जिमी उसो सैमी ज़ेन के पास जाते हैं बैक से और कहते हैं भाई तेरी प्रॉब्लम क्या है, तू कितना माइंड गेम्स खेल रहा है। इसी माइंड गेम्स खेलने वाले खेल को कंटिन्यू रखते हैं और वो कहते हैं सैमी ज़ेन से केविन ओवेंस लग रहा है तेरे साथ वो तेरे को धोखा दे देगा, तुम फिर से अलग हो जाओगे। यानी जिमी ऊसो और सैमी ज़ेन के बीच में सेगमेंट होता है। अभी ये सिलसिला यहीं पर नहीं रुकता, शो में बाद में हमको फिर दिखता है कि केविन ओवंस, सैमी ज़ेन और रिडल हैं, और यहाँ पे केविन ओवंस को समझ में आ जाता है कि भाई सैमी ज़ेन तुम थे कहाँ पे, तो सैमी ज़ेन बता देते भाई वो जे उसो के साथ थे। केविन ओवंस फिर पागल हो जाता है, भाई तेरे भेजे में घुसेगी कब बात, तो ये पता नहीं है इतनी सारी जो हमने ठोकरें खा ली उसके बावजूद भी तो हमेशा उसी तरफ जाता है। रिडल कहते हैं, लेकिन हाँ रिडल तो भाई जो एलिमेंट ऐड करते हैं, रिडल कहते हैं मेरे को भी हर किसी ने कहा था कि रैंडी ऑर्टन आरकेओ मारेगा, ऐसा हुआ तो नहीं, तो ऐसा ऐसी कोई बात नहीं है। तो थोड़ा सा सैमी ज़ेन उससे खुश होते हैं। तो भाई देख रहे हो तुम एक सेगमेंट से क्या क्या स्टोरी बना दी है। ये कुछ कुछ ऐसी है कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के मम्मी पापा यहाँ पे जो फैमिली वाले वो आपस में मान नहीं रहे और गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में खुद भी कलेश है। ये कुछ ऐसी चीज यहाँ पे नजर आ रही है। अगेन मेरे जो घटिया एग्जाम्पल है वो कंटिन्यू, लेकिन तुमको सुनने पड़ेंगे क्योंकि तुम मेरी वीडियोस देखते हो। तो ये बड़ी मस्त चीज लग रही है भाई। अभी मुझे लग रहा है कि सैमी ज़ेन और जे उसो वाली थिंग को ये जारी रखना चाहते हैं, इसीलिए क्योंकि ये चीज़ फैंस को पसंद आ रही है। तो मेरे को तो सच में देखने में बहुत ज़्यादा मजा आया। इसके बाद गाइस हमको शो पर Street Profits versus Shelton Benjamin और सेड्रिक अलेक्जेंडर के बीच मैच देखने को मिलता है। ऑब्वियसली इस मैच में जो विक्ट्री है तो मॉन्टेस फोर्ड के हवाई स्प्लैश से होती है और इस मैच में स्ट्रीट प्रॉफिट्स की विक्ट्री हो गई। अब गाइस शो पर आती है Triple H की तरफ से बड़ी अनाउंसमेंट। Triple H रिंग में आते हैं, हमको ऑलरेडी नजर आ रहा था कि कुछ तो रखा हुआ है और शायद ये चैंपियनशिप बेल्ट ही है क्योंकि सब हमको रूमर्स पहले से पता थे। अब Triple H यहाँ पे आके चैंपियनशिप की बात करते हैं पहले कि कैसे इसकी प्रेस्टीज होती है, वहीं से आइडिया लग गया कि टोन कहाँ सेट होने वाली है। फिर वो रोमन रेंस के बारे में बात करते हैं कि कैसे रोमन रेंस के जो हजार दिन है मॉडर्न एरा के अंदर वो हो चुके हैं और रोमन रेंस ने बहुत ही स्मार्टली काम किया क्योंकि उसने अपने आप को नेगोशिएट करके ऐसी पोजीशन पर रख लिया है कि उसको ज्यादा टाइम तक चैंपियनशिप नहीं डिफेंड भी करनी पड़े तो वो उसकी वो उसी के लिए फायदेमंद है। लेकिन फिर Triple H ये कहते हैं कि ये तो रोमन रेंस के लिए स्मार्ट चीज है, हमें क्या चाहिए, WWE फैंस को क्या चाहिए, हमको चाहिए कि जो टाइटल है वो ऐसे डिफेंड हो। और गाइस इसी चीज को पूरा करने के लिए वो बताते हैं कि रोमन रेंस जिस भी ब्रांड पर ड्राफ्ट होगा वो अनडिस्प्यूटेड टाइटल्स के साथ जाएगा और जो दूसरा ब्रांड रह जाएगा वहां पर डिटरमाइन होगा एक नया चैंपियन, नया WWE के अंदर वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन। और गाइस Triple H ने पर्दा उठाया और नीचे से निकल के आती है चमकती धमकती नई wwe की वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप। अब ये wwe ने बहुत स्मार्ट चीज करी, इसको मैंने ट्विटर पर ट्वीट भी किया था कि कैसे wwe को ये तो पता था कि उनको वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप को लेके आना है क्योंकि फैंस चाहते हैं, लेकिन मॉडर्न एरा के हिसाब से शायद वो पुराना वाला design नहीं लेके आ सकते, तो उन्होंने कुछ ऐसा फ्लेवर डालने की कोशिश की है। अगर इस design पर आप डिटेल में देखो तो क्लोजली यहाँ पे काफी फ्लोरल वाले design है, इसमें शेर वगैरह बना हुआ है, बीच में wwe का बड़ा लोगो है। अब मैं सही बताऊं, मुझे ना टाइटल design बुरा लगा है, ना ये कहूंगा कि बहुत अच्छा लगा है। ये design डिसेंट है, अच्छा है, क्योंकि wwe का लोगो बहुत सारे लोग कंप्लेन इतना बड़ा क्यों लगा दिया भाई, तो ये इसीलिए लगता है क्योंकि wwe को मार्केटिंग भी करनी होती है। सोचो कोई चैंपियन कंधे पे लेकर चल रहा है, wwe का लोगो ही नजर नहीं आ रहा, तो क्या पता चलेगा ये कहाँ से आया है। तो ऐसी छोटी छोटी चीजें होती है। फैंस तो भाई से ये देखते हो design अच्छा नहीं था ये वो, लेकिन मेरे ख्याल से जो चीज़ होनी चाहिए थी वो हुई है। अब गाइस इस design के बारे में एक और चीज़ है कि अगर इस वीडियो पर पच्चीस हज़ार लाइक्स हो जाते हैं तो फिर ये टाइटल की अनबॉक्सिंग हो सकता है आपको wwe के नाइट ऑफ चैंपियन से पहले ही यहाँ पर देखने को मिल जाए। लेकिन लाइक आपको करना है पच्चीस हज़ार, वो पीछे भी दिख रही है design भाई, उसकी तो तुमने वैल्यू की नहीं भाई, एक लाख बीस हज़ार ही करे तुमने। लेकिन खैर जो भी, अगर पच्चीस हज़ार लाइक्स आ जाएंगे तो अनबॉक्सिंग आ जाएगी इसकी। कोई सस्ता टाइटल नहीं भाई, पचास साठ हज़ार रुपये तो लगने वाले हैं। तो पच्चीस हज़ार लाइक आप शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स में, जहाँ जहाँ भी फैला सकते हो, चैनल को सब कुछ फैला देना। अगर पच्चीस हज़ार होगा तो फिर इसकी जो अनबॉक्सिंग है वो आ जाएगी। हाँ लेकिन मैं फिर जो भी है ठीक है तुम्हारे ऊपर अब चैंपियनशिप बेल्ट की अनबॉक्सिंग देखनी है तो फिर पच्चीस हज़ार लाइक्स होंगे इस वीडियो में। हम चलते हैं गाइस अगली चीज की तरफ जो कि होती है मंडे नाइट RAW के ऊपर। ये था Damage Control versus Bianca Belair, Raquel Rodriguez, Liv Morgan का मैच। क्यों ही बात कर रहा हूं मैं इस मैच के बारे में। एंड में बियांका ब्लेयर ने अपना फिनिशर केओडी मार के इस मैच में जो विक्ट्री ले ली और उन्होंने बेली को पिन किया। हो क्या रहा है बेली के साथ मेरी समझ के बाहर है। ऑस्टिन थ्योरी गाइस आते हैं अपनी यूएस चैंपियनशिप लेके और वो बताते हैं कि मेरे से बिना पूछे मैं चैंपियन हूं, मेरा मैच किसने बुक कर दिया। ब्रॉन्सन रीड, बॉबी लैशली, ये मैच कहां से हो गया, वो इसी बात के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। इतने में बॉबी लैशली आते हैं और बॉबी लैशली की तो भाई मुझे लिटरली लग रहा है कि वो छिली है ऑस्टिन थ्योरी की, वो पहले से प्रिपेयर करके नहीं आते। बॉबी लैशली रिंग में आते हैं और बताते हैं कि तुझे पता नहीं है मैं कितना खतरनाक बंदा हूं और मैं वो बंदा हूं जिसने ये मैच के लिए रिक्वेस्ट किया था। अब ऑस्टिन थ्योरी ने इतना तगड़ा शॉट लिया भाई, मजा आ गया उसको सुन के। ऑस्टिन थ्योरी कहते हैं अच्छा अगर ऐसा है तो तेरे को रेसलमेनिया में मैच तेरा क्यों नहीं मिला। तो वो इतनी फनी चीज थी कि मुझे बॉबी लैशली के चेहरे पर शायद थोड़ी सी स्माइल थी, वो कैरेक्टर ब्रेक हुआ शायद उनका, और वो उनके पास कोई जवाब नहीं, तो कहते हैं ये बात बोलने के लिए तेरी ठुकाई तो बनती है। अब वो इससे पहले कि मारते ऑस्टिन थ्योरी ने उनको मारना शुरू कर दिया, लेकिन बॉबी लैशली फिर जो है अपर हैंड लेते हैं, लेकिन ब्रॉन्सन रीड आके टपक गए और उसके बाद ब्रॉन्सन रीड और ऑस्टिन थ्योरी ने दोनों के दोनों ने मिल के बजाया बॉबी लैशली को। अब ऐसा लग रहा होता है कि अच्छा चलो ब्रॉन्सन रीड ऑस्टिन थ्योरी साथ में, लेकिन ब्रॉन्सन रीड सिर्फ अपने लिए खेल रहे हैं यहाँ पे, उन्होंने भी बजाया ऑस्टिन थ्योरी को और उसके बाद में जो फिनिशर टॉप रोप से सुनामी लगा दिया और जो कचूमर है वो ऑस्टिन थ्योरी का बना दिया। अब इन तीनों के बीच मैच होने वाला यूएस चैंपियनशिप के लिए बैकलैश। कितनी बढ़िया ये wwe ने स्टोरी लाइन लिख दी है भाई। ब्रॉन्सन रीड, बॉबी लैशली अपने आप में इतना अच्छा है और ऑस्टिन थ्योरी को भी डाल दिया, यूएस चैंपियनशिप भी रेलिवेंट रहेगी, ऑस्टिन थ्योरी भी रेलिवेंट रहेंगे। मस्त कमाल चीज चल रही है मिड कार्ड में, ऐसी चीज फैंस देखना डिजर्व करते हैं अगर वो इतने टाइम से wwe को फॉलो कर रहे हैं। इसके बाद गाइस हमको शो पर चैड गेबल मुस्तफा अली का मैच दिखता है। मुस्तफा अली ने इस मैच में विक्ट्री ले ली। चलो थोड़े से दिन जो है वो अच्छे दिखाई दे रहे हैं मंडे नाइट RAW पर, उनको इवन बैक से सेगमेंट के अंदर भी फीचर किया गया था। इसके बाद गाइस शो के ऊपर हमको देखने को मिलते हैं Seth freaking Rollins. Seth Rollins ring में आते हैं अपने बढ़िया से सूट बूट में। ऐसा सूट बूट था कि आज वो बैकलेस था, तो ये तुम इमेजिन कर सकते हैं कि कोई लड़की बैकलेस पहन रही है, लेकिन अगर लड़के में इमेजिन करना हो तो फिर दो ही नाम याद आते हैं, एक तो Seth Rollins और दूसरा नाम आपको पता ही है। इसके बाद गाइस क्या होता है, यहाँ पे बात करते हैं Omos के साथ बैकलैश वाले मैच के बारे में, और वो कहते हैं, वो बात करते करते कहते हैं उससे भी बड़ी चीज कोई है, और उनकी नजरें होती हैं wwe के नए World Heavyweight Championship के ऊपर। वो उसके पास जाते हैं और कहते हैं कि कैसे रोमन रेंस के बारे में बात हो रही है कि जो भी बंदा सामने आया रोमन रेंस के, उसने वो रोमन रेंस ने उसको हरा दिया, लेकिन मेरे साथ वो चीज़ नहीं हुई है। वो wwe की पॉलिटिक्स और पार्ट टाइमर्स की बात करते हैं, कैसे हमको एक बंदा चाहिए और you deserve it के चैंट वहां पर लग रहे थे। तो Seth Rollins को चैंपियन बनाने को लेकर क्राउड काफी ज्यादा खुश है, जो कि हो सकता है एक बढ़िया डिसीजन भी हो और शायद बहुत सारे फैंस देखना पसंद भी करेंगे और अच्छा डिसीजन भी होगा। इसके बाद क्या होता है, वो कहते हैं कि मेरी मनी है एक सुपरस्टार के ऊपर जो कि इसको जीतेगा, लेकिन तभी एमवीपी और Omos ने आकर उनको इंटरप्ट कर दिया। एमवीपी कहते हैं तुम्हारा सब कुछ अच्छा है लेकिन तुम्हारी जो फैशन सेंस है वो बेकार है। एंड then वो यहाँ पर आके बात करते हैं कि आ, कैसे बैकलैश के बाद कोई फ्यूचर नहीं होगा Seth Rollins का। अब Seth Rollins अपने मोड में आते हैं। Seth Rollins कहते हैं भाई देख, मैंने तेरे जैसा लंबा चौड़ा बंदा कभी भी नहीं देखा, तू इस जनरेशन में एक ही बार आने वाला है, लेकिन वो सिर्फ इस वजह से क्योंकि तू ऐसे पैदा हुआ था, तूने इसमें खुद कुछ नहीं किया। वहीं अगर मैं मेरी बात करूं, मैं Seth Rollins की बात करूं, तो मैंने अपने आप को खुद को बनाया है। और वो कहते हैं मैं तेरे से कोई नहीं डरता, कुछ नहीं करता, तो ये स्टॉम्प मारूंगा, एरेना छोड़ूंगा और उसके बाद जो क्राउड है वो मेरा जो म्यूजिक है उसको सिंग कर रहा होगा, ऐसे कह के वहां से चले जाते हैं। ये प्रोमो ऐसा था कि भाई Omos और एमवीपी के मुंह पे एक जोरदार का तमाचा हो कि भाई तुम सिर्फ बोलने के हो, कर तुम कुछ नहीं सकते। तो ये Seth Rollins का जो आज था वो बहुत बढ़िया लगा और बहुत सारे लोग Seth Rollins के लिए वो दुआएं कर रहे हैं कि उनको जीतनी चाहिए इस वर्ल्ड, World Heavyweight Championship को। शो के मेन इवेंट के अंदर गाइस हमको Rey Mysterio versus Damian Priest के बीच मैच देखने को मिलता है। अब इस मैच में मुझे ऐसा लगा था कि रे मिस्टीरियो को कोई बहुत बड़ा रोल होगा, लेकिन मिस्टीरियो तो सिर्फ इस मैच में डाले गए थे इसी वजह से क्योंकि डेमियन प्रीस्ट और बैड बनी का मैच wwe को बुक करना है। हुआ क्या, इस मैच के अंदर स्टील चेयर से मार दिया डेमियन प्रीस्ट ने, तो डिस्क्वालिफिकेशन से मैच एंड हो जाता है। उसके बाद डेमियन प्रीस्ट जो है मार रहे रे मिस्टीरियो को, बैड बनी को पूरे शो में टीज कर रहे थे, अब यहाँ पहुंच गए, अब एरेना के बाहर आ गए, ये हो गया। फाइनली उन्होंने अपनी एंट्री करी और क्राउड ने रिएक्शन, बावजूद इसके कि सब कुछ पता था पहले से, तब भी बहुत अच्छा रिएक्शन दिया। कैंडो स्टिक लेकर आए थे बैड बनी और जो कूल डूड लग रहे थे भाई, मजा आया बैड बनी को देखने में। और कैंडो स्टिक से जो तुड़ाई की है, कुछ कुछ बहुत सारे लोगों को हो सकता है वो वाली तुड़ाई याद आ जाए जो मम्मी ने हमारी बहुत ज्यादा करी है बचपन में डंडे के साथ में, उस तरीके से वो बजाते हैं। हालांकि काउंटर तो किया डेमियन प्रीस्ट ने, लेकिन वो इतना इनफ नहीं था। उसके बाद पैर पे फिर बजाया और डेमियन प्रीस्ट को वहां से भागना पड़ जाता है और अनाउंसर टेबल के ऊपर खड़े होकर छाती चौड़ी करके डेमियन प्रीस्ट से बोलते हैं बैड बनी कि मैं तुझे बैकलैश प्यूर्टो रिको में फेस करूंगा एक स्ट्रीट फाइट मैच में। तो ये जो लग रहा था कि टैग टीम मैच होगा वो वैसा नहीं है। यहाँ पे जो मैच है wwe ने वो बनाना बनाया है Damian Priest versus Bad Bunny के बीच में एक स्ट्रीट फाइट वाला। ओवरऑल आज की मंडे नाइट RAW बहुत अच्छी थी। इस वीडियो पर पच्चीस हज़ार लाइक्स करने और पता होगा पच्चीस हज़ार लाइक्स के बाद क्या होगा। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो उसे like share subscribe notification bell को ऑन कर दो and see you guys in my next video.